बिजली संयंत्रों में आग और टूट फूट को रोकने के लिए थर्ड पार्टी सिस्टम द्वारा फायर ऑडिट का निर्देश दिया गया है।
यह बात डॉक्टर राउत ने प्रकाशगढ़ स्थित महानिर्मित एवं एमएसईडीसीएल मुख्यालय में आयोजित उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक में कही। बिजली संयंत्रों में आग की घटनाओं और दुर्घटनाओं को रोकने के लिए उचित उपाय किए जाने चाहिए और आग की रोकथाम कन्वेयर बेल्ट के विकल्प पर विचार किया जाना चाहिए, राउत ने आज दिया। पिछले साल चंद्रपुर और खापरखेड़ा में आग की घटनाओं की गहन जांच की जानी चाहिए और भविष्य में ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए सावधानी बरती जानी चाहिए। बिजली संयंत्रों में नियमित रूप से मॉक ड्रिल की जानी चाहिए, उन्होंने कहा। बिजली उत्पादन दरों को कम करने के लिए उत्पादन प्रक्रिया में जनशक्ति और घटकों का उचित प्रबंधन किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि हर माह एक समीक्षा बैठक होनी चाहिए और प्रत्येक कर्मचारी के सुझाव और अनुभव को ध्यान में रखते हुए काम करने के तरीके में सुधार किया जाना चाहिए। डॉक्टर राउत ने कहा कि पर्यावरण को होने वाले नुकसान को रोकने के लिए पर्यावरण पाठ्यक्रम चलाने वाले संस्थानों के सहयोग से उनके छात्रों के माध्यम से सर्वेक्षण कर जानकारी एकत्रित की जानी चाहिए ताकि पर्यावरण को होने वाले खतरों से बचा जा सके। बिजली संयंत्र में उत्पन्न राख का उचित तरीके से निपटान किया जाना चाहिए। उन्होंने यह भी कहा कि बिजली उत्पादन के लिए जरूरी पानी का सदुपयोग हो। बैठक में प्रमुख ऊर्जा सचिव दिनेश वाघमारे, एमएसईडीसीएल के अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक विजय सिंघल, महानिर्मिती के अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक संजय खंडारे, मरावीम सूत्रधारी कंपनी के सलाहकार उत्तम जाल्टे, महानिर्मिती के निदेशक चंद्रकांत थोटवे और अन्य अधिकारी उपस्थित थे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पान से BCN news nagpur.